अभी अभी btsc की तरफ से एक ऑफिशियल नोटिस जारी की गई है और ये आप लोगों के लिए खुशखबरी हो सकती है और विभाग की तरफ से आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना दी गई है जिसको कि आप लोग को जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो इस वीडियो में आप लोगों को कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो जरूर से एक लाइक कर दीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट जरूर से कीजिए ताकि कोई भी btsc je से रिलेटेड अपडेट आए तो आप उसको मिस ना कर सको। मैं कंटिन्यू वीडियो बना रहा हूँ, जो भी btsc je से रिलेटेड अपडेट आ रही है तो आप लोग जरूर से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर सकते हैं जिससे कि आप कोई भी अपडेट मिस ना कर सको। तो चलिए मैं इसका जो अपडेट है ओपन करके इसका ऑफिशियल नोटिस बताता हूं और अच्छे से आप लोग को समझाता हूं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये ऑफिशियल नोटिस है उन्नीस छः दो हज़ार इक्कीस जो अभी कुछ ही देर पहले रिलीज़ की गई है btsc की वेबसाइट की तरफ से। तो इसमें आप लोग देख सकते हैं ये आवश्यक सूचना विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार उन्नीस के लिए है और इसमें जो डिटेल्स में लिखा गया है वो मैं आप लोगों को पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। इसमें लिखा है, उक्त विज्ञापन अंतर्गत मांगे गए आपत्ति के क्रम में सूचित किया जाता है कि वैसे अभ्यर्थी जो प्राइवेट यूनिवर्सिटी से डिप्लोमा उत्तीर्ण है तथा उनका शैक्षणिक संस्थान ए आई सी टी ई से मान्यता प्राप्त है अथवा विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार उन्नीस की कंडिका दो के अनुसार उनकी शैक्षणिक योग्यता है परंतु शून्य अंक दर्शाया गया है। तो जो भी कैंडिडेट बहुत सारे को दिखा रहा है, जो भी लिंक आया था क्लेम करने का उसमें बहुत का जो मार्क है वो जीरो जीरो शो कर रहा था, तो उन्हीं सब के लिए आप यहाँ पर ये नोटिस जारी किया गया है। और इसमें लिखा है तो अपने यूनिवर्सिटी या कॉलेज या इंस्टीट्यूशन के संबंध में W W W dot A I C T E slash India dot O R G से एफिलिएशन I D, उत्तीर्णता वर्ष, सेशन सहित प्राप्त कर अथवा अन्य माध्यम से प्राप्त कर रेज ऑब्जेक्शन का चयन कर एफिलिएशन I D और सेशन सबमिट कर सकते हैं। तो ये आप लोग को शॉर्ट में बता दूं कि जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जिसके रिमार्क्स में कुछ लिखा है या उसका मार्क्स जीरो जीरो शो कर रहा है या उनका जो प्राइवेट यूनिवर्सिटी से आप डिप्लोमा किए हैं और ए आई सी टी से मान्यता प्राप्त है अगर, अगर आपका यूनिवर्सिटी, तो ऐसे कैंडिडेट के लिए ये नोटिस जारी किया गया है जिसमें कि आपको फिर से रेज ऑब्जेक्शन करने का मौका दिया गया है। आप पहले क्या था कि तीन बार आप आप लोग रेज ऑब्जेक्शन कर सकते थे, लेकिन अब क्या किया है उसको बढ़ा करके आप लोग चार बार रेज ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। तो अगर आपको कोई आपत्ति या अभी फिर से रेज ऑब्जेक्शन कुछ करना है, अगर आपका यूनिवर्सिटी या जो प्राइवेट यूनिवर्सिटी है या सेंट्रल यूनिवर्सिटी है जो भी हो, अगर वो ए आई सी टी से मान्यता प्राप्त है तो आप लोग ज़रूर से ए आई सी टी के वेबसाइट पर जाइए और वहाँ पे अपना यूनिवर्सिटी या कॉलेज या इंस्टीट्यूट का एफिलिएशन I D आप लोग निकालिए और आप किस वर्ष किस सेशन में पास किए हैं, जैसे सोलह उन्नीस हो गया आपका, उसके बाद पंद्रह, उसके बाद अठारह हो गया, उसके बाद चौदह तीन सत्रह हो गया, तो ऐसे जो भी आपका सेशन हो उस सेशन को आप निकालिए और उसका जो यूनिवर्सिटी है उसका एफिलिएशन I D निकालिए। और ये आप लोगों को जैसे रेज ऑब्जेक्शन किए थे उसमें फिर से जाइए, आप लोग उस लिंक को ओपन कीजिए, मेरे टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगा, उसको ओपन कीजिए और उसमें अपना एफिलिएशन I D और सेशन को सबमिट कीजिए। जब आप लोग सबमिट कीजिएगा तो ये आप लोगों को फिर से जो btsc विभाग है उसको वेरीफाई करेगा। अगर आपका सही होगा, सब कुछ डिटेल्स मैच करेगा, वेरीफाई होगा, तो आपका जो मार्क्स है वो जीरो जीरो से हटा करके जो आपका एक्चुअल मार्क है उसको कर दिया जाएगा। तो आप लोग जो भी कैंडिडेट थे घबरा रहे थे कि मेरा नहीं होगा, तो ऐसा कुछ भी मैंने आप लोगों को भरोसा दिया था कि किसी जो भी सही कैंडिडेट है उस सब का होगा।
विज्ञापन संख्या विज्ञापन जो है उसके अनुसार से इसमें जो अगर आपका जो शैक्षणिक योग्यता है, क्वालिफिकेशन, वो अगर आपके पास है तो आपको विभाग कभी नहीं निकालेगा, क्योंकि अगर आप उसको क्वालिफाई करते हैं, उसका जो क्राइटेरिया है उसको फुलफिल करते हैं तो विभाग क्यों निकालेगा। तो उसी के अनुसार से ये नोटिस जारी किया गया है वैसे कैंडिडेट के लिए जिसका प्राइवेट यूनिवर्सिटी डिप्लोमा उत्तीर्ण है और उसका ए आई सी टी से अप्रूव्ड है। तो आप लोग जाइए उसके वेबसाइट पर एफिलिएशन I D निकालिए और किस सेशन में आप पास किए हैं वो निकाल करके फिर से रेज ऑब्जेक्शन कीजिए। अगर आप तीन बार कर दिए थे तो एक बार और मौका दिया गया है, अगर आप नहीं किए हैं तो आप तीन बार से लेकर के चार बार तक कर सकते हैं। और तेईस छः दो हज़ार इक्कीस तक इसका डेट बढ़ा दिया गया है। तो अंतिम डेट जो था वो पहले था उन्नीस से इक्कीस किया था, अब दो दिन और बढ़ाया है। आप लोग तेईस छः दो हज़ार इक्कीस तक जो क्लेम है वो कर सकते हैं। तो यही अपडेट था। आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप लोग कमेंट कीजिए कि आपका रिमार्क्स में कुछ लिखा था या मार्क्स जीरो जीरो शो कर रहा था या आप रेज ऑब्जेक्शन किए हैं कि नहीं किए हैं, आप लोग ज़रूर से कमेंट में बता सकते हैं। और इनसे रिलेटेड अगर आपको कुछ हेल्प चाहिए या कुछ पूछना हो तो आप लोग नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर से आपका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूँगा।